और यह बस का पीछे से फुल रिव्यू आप भी कह रहा हूं है और कैसी बस है यह जैसे बाहर मुलक में चलती है दुबाई गएरा की बसे है चाइना की बसे है कराची में भी आ गई है वही इलेक्ट्रिक बस है अंदर से आप उस आगे से देख लें बस का अंदर बड़ी कराची कराची बस सर्विस जिसमें जाओंगा बैरियर डाउन बस बस बारियर डाउन जी बई बस जाती है वही कराची की यह पर शुटे सब्सक्राइब करते हैं आपको बहुत सब्सक्राइब करके बैल आइकन को दबादें देखे ताकर मेरे आने वाले समाम विलोग आपको पास आने मिल सके हैं और यह बस का पीछे से फुल रिव्यू आप भी कह रहा हूं है और कैसी बस है जैसे बाहर मुलक में चलती है दुबाई वेरा की बसें चाइना की बसें कराची में भी आ गई है अंदर से आपको दिखाएंगे जब बैड़ी आएंगे ट्रेवल करेंगे और थोड़ा आपको निए बता दूँं कहां से कहां तक जाती मलीर हें से बैरियर टाउन जाएगी चिर्फ और एक सामने भी दिखें खड़ी भी तो यह बस और और इसके आज कल तीन रूट चल ले जो एक तीन रूट चलना जो करे पहला जो रूट है हो है मलीर हैर्ट स्टीवियों तक है और दूसरा रूड यह को दे कर आपको जाएंगे अपना जोहर से होतेविय कुछ ले पर बैट से बस पर आके सोभी देख लें बसका मंजल बडी दबरदस है और अभी हम बस पर सवार उचुके हैं और आप देख सकते हैं मनदर भार के अच्छा मौसाम हुआ है सुबह सुबह तक्रीबन साड़े नौ टाइम हो रहा है बलके दस बज़ रहे हैं और ये बस का अंदर से भी वीव है और जो आप देख रहे हैं भार ये काम चल ला है कर पजास रुपे भी है और अब ये थोड़ी और बस चलने बाद स्टॉप आ रहा है जाए इस पर अवाम यहां सवार भी होती है और कुछ अवाम उतरती भी है जैसे आप देख सकते हैं काफी लोग खड़े भी है और यहां पंजाब वली बसें भी खड़ी है शहिए बकाई होस्पिटल वाले स्टॉप है जो बकाई उनिवस्टी वे रहा है और बस अंदर से बहुत ही अच्छी बनीवी अराम दे सीटे हैं फॉम वाली और इसी भी बंद है क्योंकर सड़ दी है बहुत है फुल इलेक्ट्रिक बस है और फुल इलेक्ट्रिक बस है और बहुत इच्छी बस है अंदर से और आटोमेटिक बस है और यही कुछ देर बाद ही टूल पलाजा भी आगी है जो कराची हिदराबाद का टूल पलाजा है यहां से अब बस हमारी गुजर रही है और अब आने लगा है बलके आगी है उस्मानिया रेस्टोरेंट जो के बहुत फेमस है हाईवेगा सुपर हाईवेगा उस्मानिया रेस्टोरेंट वहां खड़ी वी बस 47 a.m और बहुत ही जल्दी हम बेरियर डाउन पहुच चुके हैं तकरीबान 40-45 मिनटी लगें बेरियर डाउन के अंदर आ चुके हैं और अभी में गेट आएगा बेरियर डाउन का वो भी आपको दिखाते हैं यह सामने आगी है बहुत ही खब्सूरत में गेट बनावा है इंका बस अब जारी बेरियर डाउन के अंदर आपने देखा बस का ट्रेवल मेरा यह इवी 1 किलाती यह इवी 2 वलके बैरीयर टाउन आती है मलील हेल्ज से और अभी मैं बैरीयर टाउन पहुच चुका हूं और आपको दिखाते हैं यहां का मंदर बैरीयर टाउन गा सरदी में ठंडी-ठंडी हवाय चल ली है और दिखाते हैं थोड़ी धूप हो गई आ गई है यह चेक करें अभी हम मौझूद हैं बैरियर डाउन हेड ओफिस के करीब यह रोड चल ले है बैरियर डाउन हेड ओफिस का सामने कुलोक टावर है और चलें और आगे मंदर दिखाते हैं आपको और यह बैरियर डाउन हेड ओफिस का सामने रोड चल ले है थोड़ी उंचाई भे खड़ा हूँ है और सामने आप देख सकते हैं कुलोक टावर फूड़ा और आगे आया हूं मैं चलके यह रोड है बेरियर टाउन के साफ उतरे और सामने आप पार्क भी देख सकते हैं जूले लगें जो का अभी बंद पार्क शाम में कुलेगा अभी बंद तक कि अभी बंद विएव लिए को मेरा साल मकसद था बेरियर टाउन आना वह आपको अलेक्टरिक बंद दिखानी थी जो कि मैं ने दिखा जी अभी बंद इस विलोग को यहीं अगर मेरा आपको अच्छा लगे तो लाइक और शायनर को शुप्स्राइब जरूर अब आफ से मिलते हैं नेक्स विलोग बने जब तक के अला फीज में जाएंगे ड़ीज आप देखिये गा अब इसे अब अब आप झाल झाल